Hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में voter card के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। कैसे आप अपना voter card बनवा सकते हैं, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट voter card के लिए चाहिए और किस तरह आपका voter card आप प्रिंट करवा सकते हैं या फिर आपका voter card आपके घर तक डिलीवर कर दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आप, आपके लिए लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, voter card को बनाने के लिए सबसे पहले आपकी उम्र 18 साल से अधिक होनी चाहिए। अगर आप 18 साल से ऊपर हैं तो आप voter card apply करने के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद आपके पास एक Aadhar card होना चाहिए जो कि अपडेटेड Aadhar card होना चाहिए। अपडेटेड Aadhar card आपका जो 10 साल वाला Aadhar card है वो आपको अपडेट करवा लेना है। अगर आपने अभी तक अपना Aadhar card अपडेट नहीं करवाया है तो उसकी भी वीडियो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं कि आप अपने Aadhar card को कैसे अपडेट कर सकते हैं। Aadhar card अपडेट हो जाने के बाद आपको voter id card के लिए आपको एक फ़ोटो की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके पास टेंथ की मार्कशीट है तो आप उसे भी लगा सकते हैं। तो ये तीन चीज़ों से आपका voter card है जो वो अप्लाई आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके फैमिली मेम्बर में किसी का भी voter card पहले बना हुआ है, फादर का, मदर का, उसकी भी आपको यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाली है। अगर आपके पास voter card आपके फादर मदर का नहीं है या किसी का भी voter card नहीं है तो भी आप voter card apply कर सकते हैं। लेकिन अगर आप voter card पहले से ही फैमिली मेम्बर में जिसका भी voter card बना हुआ है आप उसे लगा देते हैं तो आपकी voter card की जो प्रोसेसिंग है वो फास्ट हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको इन तीन चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है, Aadhaar card, passport size photo और आपको एक फैमिली मेम्बर में से किसी का भी voter card का नंबर आपको इसके voter card apply करने के लिए ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, voter card कैसे अप्लाई करेंगे उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहां जाकर voter card कैसे अप्लाई होता है उसको आप देख सकते हैं। Voter card apply कर ले कर देने के बाद आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको किसी भी डिपार्टमेंट में जाकर voter card के लिए कोई भी डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करवाने होते हैं। आपको यहाँ पर जो ऑनलाइन आप फॉर्म फिल करेंगे उसी से ही आपका voter card है जो वो बन जाएगा। आपका voter card 10 से 15 दिन में या फिर 20 दिन के अंदर आपका voter card है जो वो जनरेट हो जाता है। उसके बाद आप उस voter card को अपने ऑनलाइन पोर्टल की मदद से भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं और किसी भी फ़ोटो स्टेट की शॉप से उसका प्रिंट निकलवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप voter card को अपने अप्लाई कर सकते हैं और प्रिंट निकलवा सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Voter card आप अगर ऑनलाइन भी निकाल लेंगे तो वो वो भी आपका वैलिड voter card माना जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो में अगर आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।